नमस्कार। Twin one unconditional love spiritual love and light channel पर मैं उषा किरण पॉल आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज सबसे पहले मैं अपनी समस्त सोल फैमिली को दिल से धन्यवाद देती हूँ। मैं ग्रेटिट्यूड पे करती हूँ कि आप सभी लोगों के अनकंडीशनल लव और सपोर्ट की वजह से हमारी जो सोल फैमिली है, उसमें वन थाउज़ेंड प्लस सब्सक्राइबर हो गए हैं। इट मीन्स जो हमारी सोल फैमिली है, वो अब बढ़ रही है और इन सबका श्रेय मैं आप लोगों के अनकंडीशनल लव को दूँगी कि आप लोगों की वजह से मुझे यूट्यूब की तरफ़ से कॉन्ग्रेचुलेशन मिला और मैं अपनी ये खुशी आप सभी लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ और दिल से अपनी ऑल सोल फैमिली को ग्रेटिट्यूड पे कर रही हूँ। बहुत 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 धन्यवाद मेरा साथ देने के लिए, मुझे सपोर्ट करने के लिए, मुझे इतना अनकंडीशनली प्यार करने के लिए। साथ ही साथ ये आज की वीडियो Energy Update के ऊपर है। आ, मैं कोई भी Energy Update जब तक कंफर्मेशन नहीं मिल जाती मुझे यूनिवर्स की तरफ से, मैं डालना पसंद नहीं करती। और यहाँ जितने भी मैं एनर्जी अपडेट्स डालती हूँ वो या तो मेरी खुद के साथ वो एनर्जी मैं महसूस करती हूँ और या फिर मुझे मेडिटेशन में कोई गाइडेंस मिलती है, कोई विज़न नज़र आता है, तो ही मैं उसके रिगार्डिंग एनर्जी अपडेट्स डालना पसंद करती हूँ। यहाँ दोनों ही बातें हैं। यहाँ मेरे खुद के एक्सपीरियंस और मेडिटेशन गाइडेंस के बाद ही मैं आज का Energy Update डाल रही हूँ और उसमें भी मुझे मॉर्निंग में कंफर्मेशन मिल गई है यूनिवर्स की तरफ से कि जो मैसेज या एनर्जी मैं रिसीव कर रही हूँ, जो मेडिटेशन विज़न है, वो एनर्जी ऑथेंटिक है और यूनिवर्स में अप्लाई हो गई है। मीन्स आप लोगों की जो विशेज़ हैं वो मैनिफेस्ट हो रही हैं और अब सरफेस पर धीरे धीरे आनी शुरू हो गई हैं। ये जो वन वन पोर्टल है, इसकी एनर्जी बहुत ही ब्लेसिंग वाली है।
मैं कहूँगी जो मैंने मेडिटेशन विज़न देखा उसी के अकॉर्डिंग मैं एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगी कि मैंने इस वन वन पोर्टल पर एक मेडिटेशन विज़न देखा था, बहुत ही प्यारा। दो डिफरेंट डिफरेंट हैं, बहुत शॉर्ट में दोनों आपसे शेयर करती हूँ। एक वन वन पोर्टल का जो विज़न है वो शेयर करती हूँ कि वन वन पोर्टल पर जो मुझे इस बार शील्ड मिली है वो बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट शील्ड मुझे मेडिटेशन में मिली। मैंने फ़र्स्ट टाइम इतने सालों में, मैं 2014 से मेडिटेशन में हूँ और तब से लेकर अब तक मैंने इस इस तरीके की किसी भी शील्ड को एक्सपीरियंस नहीं किया है। इसमें सबसे डिफरेंट जो मुझे लगा वो है मड शील्ड, मीन्स मड की जो शील्ड लगाई गई वो सेम ऐसे लग रहा था जैसे मदर अर्थ की, मदर गया की ताज़ी मिट्टी को लिक्विड में मिक्स करके और बहुत मोटी लेयर में रैप किया जा रहा है और इतना अच्छा लग रहा था। बहुत डिफरेंट एक सुकून, तसल्ली, गर्माहट। और उस शील्ड को कैसे क्रिएट किया गया वो तो यूनिवर्स ही जानता है, बट बहुत ही डिफरेंट ये शील्ड रही मेरी लाइफ की। हालांकि जितनी भी शील्ड्स होती हैं वो टाइम टू टाइम जो न्यू शील्ड्स रिसीव हमें होती हैं वो अपने आप में यूनिक होती हैं और इस बात की गारंटी होती हैं कि हाँ आप असेंड हो रहे हो। और ये मड की जो शील्ड है वो एक तरीके से आपकी ग्राउंडिंग प्रेजेंट करती है कि आप यूनिवर्स से ही नहीं मदर अर्थ से भी कनेक्टेड हैं और यूनिवर्स से जो एनर्जी रिसीव कर रहे हैं उसकी ग्राउंडिंग हो रही है। इस चीज़ की कंफर्मेशन मुझे कई तरीके से मिली, एक रीडिंग के थ्रू भी मिली, एक व्यूअर के मैसेज के थ्रू भी मिली। साथ ही साथ मैंने ग्रीन और ब्लू मिक्स जो एनर्जी है, मीन्स थ्रोट चक्रा की एनर्जी और हार्ट चक्रा की एनर्जी को रिसीव किया। ये पोर्टल की एनर्जी थी जो मैंने रिसीव की और इसको आप कह सकते हो कि आपका जो थ्रोट चक्रा है या आपकी जो बोलने की क्षमता है वो बहुत ज़्यादा निखर रही है।
डिवाइन फेमिनाइन बहुत सोच समझ के बोलेंगी इस महीने और मैस्कुलाइन अब प्रिपेयर हैं, रेडी हैं अपनी बातों को कहने के लिए। मीन्स जो भी वो अपने थॉट प्रेजेंट करना चाहते हैं, सरफेस पर लेकर आना चाहते हैं, उनके लिए वो मेंटली और स्पिरिचुअली प्रिपेयर हैं। साथ ही साथ रिसेंटली जो मेडिटेशन विज़न की एनर्जी मैंने रिसीव की और उसके तुरंत बाद मुझे कंफर्मेशन मिली कि हाँ एक्चुअल में यही एनर्जी है जिसे आप रीयूनियन ब्लेसिंग्स कहते हैं, वो एनर्जी मुझे रिसीव हुई। और विज़न कैसे नज़र आया था कि ग्रीन कलर की एनर्जी मीन्स हार्ट चक्रा की energy plus third eye chakra की blue energy plus magenta colour की फेमिनाइन एनर्जी। और आप जितनी भी स्पिरिचुअल जर्नी में हैं वो जानते हैं कि जब एक्चुअल में डिवाइन यूनियन होता है तो divine energy plus white energy means divine energy, उसको ग्रीन प्लस वाइट आप कह सकते हो, blue energy means feminine energy और रेड या मजेंटा मैस्कुलाइन एनर्जी, तीनों मिक्स होकर ही एक कंप्लीट यूनिवर्सल सोल आप कह सकते हो कि बनती है या क्रिएशन बनती है, वो एनर्जी बनती है जिसे हम डिवाइन की एनर्जी बोलते हैं। और ये ही मेडिटेशन विज़न में मुझे एनर्जी रिसीव हुई है। उसमें clearly pink energy means magenta energy का हार्ट मुझे नज़र आया और उसमें ग्रीन और third eye chakra means heart chakra और थर्ड आई चक्रा की एनर्जी मिक्स थी और अंदर से बस एक ही जो साउंड थी वो निकल रही थी कि अब इस अर्थ प्लेन पर जितने भी जितने भी इन द सेंस जो चैनल मुझे रिसीव हुआ मेडिटेशन का वो मैं शेयर कर रही हूँ कि अब इस अर्थ प्लेन पर जितने भी twin souls, special souls, chosen ones हैं और इतने सालों से अपनी अपनी काउंटर एनर्जी से सेपरेशन में हैं, वो सभी जितने भी रियल Divine Souls हैं, इस साल बल्क में अपनी काउंटर एनर्जी से रीयूनाइट थ्री डी प्लेन पर होने वाले हैं। मैं पहले भी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ कि जितने भी real twin souls, divine souls हैं, उनका रीयूनियन तब होगा जब अर्थ एक्चुअल में हील हो जाएगी। विदाउट अर्थ की हीलिंग के यूनिवर्स ये गिफ्ट रियल Twin Souls को नहीं देने वाले हैं। और रियल Twin Souls का जो यूनियन है रेयरेस्ट ऑफ द रेयर होता है। और इस बार की जो एनर्जी है उसमें ये खुशबू है। खुशबू इसलिए कह रही हूँ क्योंकि खुशबू को हम बांध नहीं सकते, छुपा नहीं सकते, वो चारों तरफ फैल जाती है और अपने आप ही अपनी कहानी बयां कर देती है। तो ये जो खुशबू है ये यूनिवर्स में स्प्रेड हो गई है और अर्थ की हीलिंग के साथ साथ उन सभी Divine Souls को ये डिवाइन गिफ्ट ऑर्डर कर दिया गया है और बस अब रिसीव होना ही बाकी है। जो लोग कुंडलिनी असेंशन में हैं वो इस एक्सपीरियंस को करेंगे कि उनकी जो कुंडलिनी है वो राइज होके सहस्त्रारा तक, इसको भी आप डिवाइन यूनियन ही बोलेंगे क्योंकि इसमें तीनों ही इड़ा पिंगला सुषुम्ना, ये जो नाड़ियाँ हैं वो सहस्त्रारा से कनेक्ट होती हैं। मीन्स सहस्त्रारा से जो सुषुम्ना नाड़ी है वो कनेक्ट होती है और सहस्त्रारा में दोनों ही नाड़ियों की ऊर्जा कनेक्ट होकर सहस्त्रारा से लिंक होती है और आपकी जो कुंडलिनी असेंशन है वो कंप्लीट होता है। और ये एनर्जी, ये one one portal new beginning का माना जाता है। इस साल बहुत सारी जो डिवाइन ब्लेसिंग्स हैं वो डिवाइन सोल को रिसीव होने वाली हैं। हालांकि और भी बहुत कुछ होना है, लेकिन मैं अपनी तरफ से सारी गुड न्यूज़ ही देना पसंद करूँगी, because जब हम क्रिएटर की एनर्जी में होते हैं तो हमें पॉजिटिव ही सोचना चाहिए। हम जो भी मैनिफेस्ट करते हैं वो सरफेस पर एग्जिस्ट करता है। इसीलिए जो मैसेज मुझे मॉर्निंग ब्लेसिंग के रूप में रिसीव हुआ है, और वो भी कलेक्टिव में, क्योंकि मैंने क्लियरली ये वर्ड सुना है कि सभी Twin Souls इस साल रीयूनाइट हो रहे हैं। ना था ना होंगे, हो रहे हैं। और एज it is मैं उस मैसेज को आपके, आपको चैनल कर रही हूँ। इवन कि मैं समझ नहीं पा रही कि मैं इस एनर्जी को कैसे चैनल करूँ, स्प्रेड करूँ। और यही कारण है कि शब्द मुझे कम लग रहे हैं। ये डिवाइन ब्लेसिंग जो सभी को मिल रही है उसके लिए सभी को ढेर सारी बधाइयाँ। और एंजॉय कीजिए ये 2023 बहुत सारी गुड न्यूज़ेस भी लेकर आ रहा है, जो धीरे धीरे वन बाय वन अनलॉक होकर सरफेस पर आएंगी और आपकी स्पिरिचुअल जर्नी को असेंड करेंगी। मेरी आज की इस वीडियो में बस इतना ही। मेरी इस वीडियो को बहुत ध्यान से, प्यार से देखने के लिए आप सभी का दिल से बहुत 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 धन्यवाद।